ये है उत्तराखंड में स्रीनेगर के पास टनल नंबर दस का नजारा ये टनल नंबर दस पोर्टल टू है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये टनल तयार की गई है इस टनल के अंदर हम मौजूद हैं और हमारे साथ यहाँ पर सेफटी सुपरवाइजर दूसरेंजी निउस टेशन में आपका स्वागत है ये रेल सुरंग किस तरह से खास हो जाती है इसके बाद आप का स्रीनगर है ये वाली जो जारी है ये मलिधा को मिलेगी 4.1 140 मीटर करीब है यह बहुत इसमें मलद सेकार यह हो रहा है सब पूरा प्रफिकर तेंग का तो रहता है पूरा एक मेंटे नल एक तरप इसके बग़र में इसके यह वह मटनल है यह कितनी टनल हो चुकी सर अभी तो डो टनल यहां है राणियाट में बागी दो मलेधस आ रही है एक लजमोली में सिंगल फेज है वहां से दूरी कम है लजमोली से मलेधैका यहां से तूर के अंदर कैसे खुदाई होती है किस तरिके से खुदाई जाता है ओज्टाइ सर मसीनिरी है अपना breaker बगरा हो गए ब्लास्टिंग का है जैसे रॉक के साफ से होता है सर जैसे फेस का जो रॉक होता है कंडिसन उसके ब्लास्टिंग भी होता है लेकिन एक पर सेप्टी टंग से पूरड काम चलता है मलेथा में भी रेल्वे स्टेशन बन रहा है और वो रेल्वे स्टेशन कहीं न कहीं एक अच्छी कनेक्टिविटी देगा आप अपने गाव वालों से क्या कहेंगे और मलेथा से स्रीनगर के बीच में यह जो कनेक्टिविटी है यह कहीं न कहीं बड़ी आसानी कर देगी यहाँ पर आप समझ सकते हैं सुरेंजी के चेहरे की खुसी साफ साफ बता रही है कि यह रेल्वे लाइन कहीं न कहीं उत्तरा खंड के लिए एक वरदान बनकर सामने आ रही है वरदान है यहाँ के लिए क्योंकि जब रिसिकेश से तेज रफतार ट्रेने चलेंगी तो एक बहतर कनेक्टिविटी होगी क्योंकि इस इलाके में जब बारिस होती है तो कहीं न कहीं सडके थम जाती है याता या थम जाता है खत्रा बढ़ जाता है तो वो सारे खत्रे कहीं न कहीं रेल्वे दूर करने जा रही है आने वाले दिनों में 125 किलो मीटर लंबे रेल रूट पर तेज रफतार ट्रेने चलेंगी कहीं बंदे भारत चलेगी कभी राजधानी चलेगी या सताबदी जैसी ट्रेने चलेंगी तो निश्चित तोर पर इस इलाके का विकास और तेज हो जाएगा कैमरामेन हीरा मंदल के साथ सिद्धार्थ न्यूजी स्टेशन स्रीनगर